नमस्कार आपका स्वागत है जोती शास्त्र के अनुसार इस रंग के कपड़े पहनने से दरिदता का सामना करना पड़ता है दोस्तों हर मनुष्य अपने पहनावे अपने बोलने के तरीके अपने रहन सहन अपने व्यक्तित्व इत्यादी के कारण पहचाना जाता है हर व्यक आपके भागे का निर्धारन करते हैं कपड़े सभी पहनते हैं लेकिन हर कपड़ा हर एक वेक्ति के लिए सही नहीं होता क्योंकि कपड़ों के साथ वेक्ति की किस्मत भी जुड़ी होती है शुब अशुब सभी प्रकार की बाते भी वेख्ति के जीवन में उसके पहनावे के कारण ही होती है आई ये जानते हैं कि जोति शास्त्र के अनुसार कोन से वस्त्र का कैसा प्रभाव वेख्ति के उपर पड़ता है लेकिन इस से पहले अगर आपने चानल को अबितक सبस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजे, साथी दोस्तों उस बेल आइकान को ज़रू दबाए, ताकि हमारे अगले वीडियो की सुचना आपको आपके मोबाईल पर मिल सके सबसे पहली बात, फटे पुराने कपड़े बिलकुल भी ना पहने, भहुत से लोग अपने पुराने कपड़ों को पहनना बिलकुल भी पसंद नहीं करते, वह कपड़ा फट जाए, तो भी वह फेकते नहीं, और ऐसा करके वह अपना ही नुकसान कर बैठते हैं, जोति शास्त के अनुसार, ये दिवेकती फटे पुराने कपड़े पहनता है, तो वो शारेरिक रूप से अस्वस्त हो जाता है, और भहुत सारी बीमारियों से ग्रासित हो जाता है, इसलिए फटे पुराने कपड़े पहनने से बचे, और बीमारियों से भी खुद को बचाए, दूसरी नहाने के तुरंद बात नए कपड़े ना पहने। नहीं हैं लेकिन कोई ऐसा कपड़ा जिसको आपने पहले कभी न पहना हो या फिर वो बिल्कुल नया हो उस कपड़े को नहाने के बाद भूल से भी ना पहने। कि आप काले रंग के कपड़े ना पहने। जिनसे आप प्यार करते हैं उनको भी काले रंग के वस्तर उपहार सुरूप भेट ना करे। चोती बात दूसरों के कपड़े ना पहने। जोती शास्तर के अनुसार व्यक्ति को कभी भी किसी और के कपड़े पहनने नहीं चाहिए। दूसरे का वस्तर भले ही कितना सुंदर हो, साप सुत्रा हो, आकर्शित हो लेकिन फिर भी व्यक्ति को यह प्रयास करना चाहिए कि वह हमेशा अपने ही कपड़े को पहने। बार-बार पहनने से आपके अंदर आ जाए। कि जो दशा आपके उपर चल रही थी वह बहुत कम हो सकती है। साथ बात, सच्च कपड़े पहने, सच्च वस्तर, सच्च विचार उत्पन्न करते हैं। जोतिश के अनुसार व्यक्ति को कभी भी गंदे कपड़े पहनने नहीं चाहिए। यदि व्यक्ति गंदे कपड़े पहनता है, तो वह गरीबी का शिकार हो जाता है। मातालक्ष में उससे रूट जाती है और इसकी समक्षक कभी भी नहीं आती। इसलिए कभी भी गंदे वस्तर पहनने नहीं चाहिए। यदि आप गंदे कपड़े पहनेंगे, तो आपको धन की प्राप्ती कभी भी नहीं हो पाएगी। आठी बात, गुलाबी या लाल कपड़े पहनें, यदि आपको बाद बाद पर गुसा आता है और आप अपने गुसे को चाहकर भी रोक नहीं पाते। जिस करण आपसे लोग हमेशा दूर रहते हैं, ऐसी परिसिति में जोती शास्त्र के अनुसार वेक्ति को गुलाबी रंग या लाल रंग के वस्तर पहने चाहिए, जिन वेक्तियों को बाद बाद पर गुसा आता है, लाल या गुलाबी रंग का वस्तर उनके मन से नकरत्मक सोच को खतम कर सकता है, और सकरत्म कुर्जा परदान करता है, गुरु का रंग होता है लाल, इसलिए वेक्ति को लाल रंग या गुलाबी रंग पहने से अच्छा महसुस होता है, नवी बात, विद्यार्ती हरे रंग के वस्तर पहने, हरा रंग बूद का रंग होता है, बू पिश्क के अनुसार येदि आप इन समस्त बातों को ध्यान में रखकर वस्तर पहनते हैं, आप अपने जीवन में आने वाले संकोटों से खुद का बचाओ कर सकेंगे, एवं अपने जीवन में उन्नती भी कर पाएंगे. तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, अगर ये जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करे, कमेंट करे और शेर करे, साथी चानल को सब्सक्राइब करे, धन्यवाद.